अरे भैया और सब ठीक है, हमारे बेटे जनकपुर में हैं। हाँ हाँ हाँ, उन्हीं का समाचार लेके आए हो। हाँ हाँ हाँ, अच्छा अच्छा अच्छा, और सब ठीक है? हाँ ठीक है। क्या लाए हो? पत्र दे दिया, पत्र, चिट्ठी। और जैसे हाथ में चिट्ठी ली तो नेत्रों में आंसू आ गए। बारी विलोचन बाचत पाती, चिट्ठी को पढ़ रहे हैं, नेत्रों में आंसू आ गए और बार बार दूतों को देख रहे हैं। गोस्वामी जी कहते हैं सभा समेत राव अनुरागे, वो चिट्ठी को पाते ही दूतन देन निछावर लागे। जैसे ही चिट्ठी हाथ में मिली, अभी पढ़ी नहीं है और महाराज ने निछावर देना शुरू कर दिया। अब आगे क्या है, अब सुन लीजिए आप, बहुत बढ़िया बात है। जैसे ही निछावर देने लगे तो जनकपुर की विशेषता है देने ही देने की, लेने की नहीं है। ये जनकपुर की विशेषता है, raja janak की विशेषता है। तो जितने जनकपुर वासी हैं उन सबके जीवन में भी वही सिद्धांत, वही संस्कार आ गए जो गांव के मालिक के संस्कार हैं, राज्य के मालिक के संस्कार हैं, वही राज्य की प्रजा में भी संस्कार आ गए। कहे सभा समेत राव अनुरागे, ओ दूतन then निछावर लागे। लो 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 तो कहे अनीत ते मुँह दह काना, ओ धर्म विचार सबई सुख माना। लेने से इनकार कर दिया उन दूतों ने, वो निछावर लेने से इनकार कर दिया। रामायण का प्रमाण है। महाराज बार बार कह रहे हैं लो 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 लो, कान बंद कर लिए उन्होंने। कहे अनीत ते मुंह दही काना, मुंह दही काना, इसका अर्थ क्या करोगे तुम? कान बंद कर लिए कि नहीं कर लिए? ये रामायण की चौपाई है, बोलो है कि नहीं? और रामचरितमानस की चौपाई है कि नहीं? निछावर दे रहे हैं महाराज श्री दशरथ जनकपुर के दूतों को, महाराज जनक के दूतों को, लो लो लो, लेते क्यों नहीं हो? लो ये दिए, निछावर है। कहे कहे अनीत ते मुंह दह काना, ओ धर्म विचार सबई सुख माना। बोले महाराज मेरा लेने वाला धर्म नहीं है। आ गई बात वही धर्म की कि नहीं? प्रवचन यहीं से शुरू किया था कि नहीं किया था? क्यों? धर्म दिखाई नहीं दे रहा है लेकिन धर्म याद आ गया। बोलो अपने आप याद आ गया कि नहीं? धर्म जन अवधपुर में प्रत्यक्ष रूप से maharaj dashrath के सामने और दूतों के सामने प्रकट नहीं हुआ है, लेकिन जनकपुर के दूतों के हृदय में धर्म प्रकट हो गया है प्यारे। और उन्होंने कहा कही अनीत थे अरे मुंह दही काना, ओ धर्म विचार सबई सुख माना। कहे महाराज हमारा धर्म क्या है? बोले क्या धर्म है? बोले हमारा राजा देता ही देता है, किसी से लेता नहीं है। तो हमारे अंदर भी, गांव जनकपुर वासियों के अंदर भी देने ही देने की परंपरा आ गई, लेने की परंपरा नहीं है। दशरथ जी ने कहा एक बात बताओ, तुम्हारा राजा देता है वो तो राजा है, लेकिन तुम तो प्रजा हो, तुम्हें तो लेना भी चाहिए, भले ही दो लेकिन लो भी। तो जानते हो क्या कहते हैं जनकपुर के दूत, मेरे राजा ने इतना मुझे संपन्न कर दिया है, हम जनकपुर वासियों को संपन्न कर दिया है, घर घर को संप-, संपन्न कर दिया है। बोले इसका प्रमाण क्या है? इसका प्रमाण यही है कि देवराज इंद्र आया था। कहां आया था? जनकपुर में आया था। बोलो आया था कि नहीं आया था देवराज इंद्र? और जब देवराज इंद्र जनकपुर में आया तो आपको मालूम होना चाहिए जितने भी घर हैं वो संपत्ति से भरे पड़े हैं। बोलो भरे पड़े हैं कि नहीं? तो देवराज इंद्र ने समझा कि ये जनक का राजमहल है और राजमहल जनकपुर, जनक का राजमहल है, इसमें जनक जी महाराज अंदर होंगे। तो एक झाड़ू लगाने वाले स्वीपर के घर में घुस गया और जैसे ही स्वीपर के घर में घुसा तो उसने देखा कि ये तो महल बना है साहब, और महल बना है और इसमें संपत्ति भरी पड़ी है। तो इंद्र घबरा गया। लेकिन जैसे ही वो टहलुआ था जो जनकपुर का, उसने कहा महाराज आप कौन हैं? बोले हम इंद्र हैं। कहे आप? कहे हम तो महाराज जनक के झाड़ू बहारू लगाने वाले टहलुआ हैं, झाड़ू लगा बहारू लगाने वाले। इंद्र ने कहा अरे एक झाड़ू लगाने वाले की ये कंडीशन, तो महाराज जनक की क्या कंडीशन होगी? लेकिन प्यारे जहां जहां भी इंद्र की दृष्टि गई वहां वहां उसे महल ही महल दिखाई दिए। हर घर महल बन गया था प्यारे, हर घर में संपत्ति भरी पड़ी थी। तो बोलो संपत्ति जहां घर में ब-, भरी पड़ी हो वहां स्वभाव भी बदल जाना चाहिए कि नहीं बदल जाना चाहिए? कुछ लोगों की आदत होती है कि संपत्ति चाहे जितनी भरी पड़ी हो, लेने ही लेने की आदत है तो जिंदगी भर लेते ही रहते, लाओ लाओ, देने की हिम्मत नहीं पड़ती, क्योंकि आदत ब-, बनी पड़ी है ना, लेने की आदत। चाहे जितनी संपत्ति आ जाए लेकिन फिर भी वो आदत जाती नहीं है। लेकिन ऐसे संस्कार जनकपुर वासियों में थे कि देने वाले संस्कार हो गए थे, जनकपुरवासी लेते नहीं थे। आज दूतों ने निछावर नहीं ली। बोलो नहीं ली ना निछावर, इसका मतलब है कि दूत भी संस्कारी हैं कि नहीं, देने ही देना जानते हैं। अच्छा एक बात और सुन लो, दूतों ने कहा महाराज अब हम चलें? कहे अभी रुको, अभी रुको।
क्यों? कहे हम चिट्ठी जरा पढ़ लें और चिट्ठी में जो लिखा है तुमसे पूछेंगे कि वो सही है कि गलत। भाई चिट्ठी है, तुम लाए हो चिट्ठी, तो चिट्ठी में हम जरा पढ़ें, अगर कहीं कुछ गलत होगा तो एक चिट्ठी लिख के हम भी भेज देंगे और तुम ही ले जाना। काहे के लिए अपनी तरफ से भेजे किसी को, तुम ही वापस ले जाना। दूतों ने कहा महाराज ये चिट्ठी नहीं है, लग रही है ये चिट्ठी, देखने में लग रहा है पत्र, लेकिन इसमें मेरे महाराज का प्रेम भरा है। क्या भरा है? इसमें प्रेम भरा है। और ये केवल पत्र ही नहीं है महाराज, इसको चिट्ठी और पत्र मत समझना, ये महाराज श्री जनक की तपस्या है। एक एक शब्द तप के रूप में वर्णित है। आप पढ़ेंगे, महाराज मेरे महाराज आपको अपनी तपस्या भेंट करना चाहते हैं। इस पत्र की भाषा में यही होगा कि हमारा महाराज अपना तप जो है, अपने सुकृत, अपने पुण्य आपको निछावर करना चाहता है। अच्छा, मैंने आपको बताया बेटी क्या होती है, पुण्य होती है कि नहीं? बेटी क्या होती है? तप होती है। बेटी पुण्य होती है। और बोलो इस पत्र की भाषा में महाराज जनक समर्पण करना चाहते हैं कि नहीं करना चाहते हैं? अपनी बेटी को समर्पित करना चाहते हैं तो पुण्य ही समर्पित करना चाहते हैं कि नहीं? तप समर्पित करना चाहते हैं। महाराज पढ़िए। और जैसे ही चिट्ठी को खोल के महाराज ने पढ़ा तो गोस्वामी जी कहते हैं, राम लखन के करबर चिट्ठी और रही गए कहत न खाती मीठी। चिट्ठी को जैसे ही पढ़ा तो महाराज रोने लगे। दूतों ने कहा महाराज रो क्यों रहे हो? कहीं इसलिए रो रहे हैं कि ये चिट्ठी पढ़ करके मुझे अच्छा नहीं लग रहा। दूतों ने कहा, दूत बहुवचन है ना, एक दूत ने दूसरे की ओर देख के कहा कि महाराज तो ऐसा कभी कुछ लिखते नहीं थे, लेकिन हम लोग तो बड़ी प्रशंसा कर रहे थे, लिख क्या दिया आखिर, ऐसा क्या लिख दिया? कहे महाराज आप ही सुनाओ क्या लिखा। दशरथ जी ने कहा इसमें यह लिखा है कि विश्वामित्र जी जब मेरे बेटों को लेके आगे बढ़े तो ताड़का खाने को आ गई। अरे दूतों ने कहा महाराज आगे तो पढ़ो, आगे पढ़ नहीं रहे हो, पहले ही हेडिंग वही में अपना मनमानी अर्थ लगा रहे हो, पहले ही शब्द में। अरे पढ़ो तो आगे क्या लिखा। तो जैसे ही दूतों ने साहस बंधाया तो आगे लिखा था कि ताड़का नाम की राक्षसी आई, पहले लिखा था चले जात मुनि दीन दिखाई और सुन ताड़का क्रोध कर धाई। लेकिन आगे लिखा था एक ही बान प्राण हर लीना और दीन जान तहि निज पद दीना। दशरथ जी महाराज प्रसन्न हो गए, चिट्ठी को हृदय से लगा लिया, आनंद आ गया दूतो, बहुत आनंद। ताड़का मर गई। कहे महाराज और क्या, मर चुकी है ताड़का।
ओहो, इतनी बड़ी राक्षसी को मेरे बेटे ने मार दिया। कहा महाराज आपके बेटे ने। गोस्वामी जी कहते राम लखन के करवर चीठी, रह गए कहत न खाटी मीठी। ताड़का आई थी तो चिट्ठी खट्टी हो गई और मर गई तो मीठी हो गई चिट्ठी। क्यों भाई, आई थी ताड़का तो चिट्ठी कैसी थी? खट्टी, और ताड़का मर गई तो चिट्ठी कैसी हो गई? मीठी। एक बार।